हमारे नए कर्ली न्यूज इंडिया चनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भेलें देखिए आप देख सकते के अभी हमारी पुरी टीम एमाएम की तरफ से जो शहर के हालत बने वे जैसा कि आप जानते के साथ बजे टीम सी निकल दी पुरा शहर बन करवा देती उससे काफी लोग परेशान है उसके रिलेटेड हमारी टीम ने आज यहाँ पर आकर के जो नए आउटाय है सालून के सागर सालून के साब मुंवरा प्रभाक समीधी आए उनसे मुलाकात की और हमने उनसे रिक्वेस्ट की है कि जो भी याने आपने टायमिंग बन आया है वह जहाँ जहाँ पर रेड जोन दिये गए है जहां पर झालोना काफी परशान से उन चाहिए देखिए जैसे आपको पता है कि जहां जहां गिरिन दिया गया तो अध्य वह पर लोगडान नहीं लगाया गया तो हमारे यह की हमारे भी लॉगडान नहीं परफेक्ली और यहां के जो लोग है काफी परेशान है जो टाइमिंग को लेकर के देगे बहुत से लोगों का जो जहां पर धन्दा है ना वो साथ बजे के बाद शुरू होता है मुम्रा थोड़ा लेट शुरू होता है या मॉनिंग के बज़े हमने यही मांगनी कि एक टाइमिंग ना रख कर गे जैसे नॉर्मल देज में मुम्रा ओपन रहता है वैसा हम लोगों लिया चोड़ा जाए ताकि हमारे वहां पर लोगों को कुछ प्राय बने कुछ बिजनेस बने लोग डॉन के खिलाफ इसलिए तो हमने हमारी पार्टी माइम ने जो लेटर दिया है एमसी साब को इसलिए दिया गया है कि ज जोन में नॉर्मल तरीके से धंदा होने दिया जाए दुकानों को खोलने का पर्मिशन किया जाए और दूसरा मैं मुम्रा शहर के लोगों से और दुकानदारों से गुजारिश करता हूं कि आप लोग अपना जो टेस्टिंग चाले और टेस्ट करवाई है ताकि किसी को पर प्रिशानी नहीं होए और इंशाल्ला ताला जो तमाम फैसलिटी जो थाना मानगर पालिका के तरफ से दी जा रही है और जो गाइडलाइन है कुरोना को लेके उसके उपर ध्यान देके लोग सोचल डिस्टंसिन रखे कारोबार करें और जो आपने घरों के अंदा जो जो अधिक वो सब का इस्तिमाल करें मेरी यह उमीद है पूरा थाना मानगर पालिका के आयूक साब से के इंशाल्ला यह जो प्वैसला मुम्रा के लिए लिए उसके उपर वो नजर शानी करेंगे और इंशाल्ला उमीद है कि मुम्रा को ग्रीन जोन की वज़त से वापस से हमार तमाम दुकाने को खोलने का परमिशन मिलेगा इंशाल्ला तरह